नमस्कार किसान साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel kisan aajkal पर। आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं अकरकरा फसल की संपूर्ण जानकारी। आज की वीडियो में हम बताने वाले हैं अकरकरा आखिर होता क्या है, इसकी बुआई का समय क्या है, फसल अवधि कितनी है, कितनी सिंचाई में ये पक जाता है, इसके अलावा अकरकरा की खेती में लागत कितनी आती है, अकरकरा का उपयोग क्या-क्या है, अगर आप अकरकरा की खेती करते हैं तो आपको इसकी मार्केट या मंडी कहाँ पर मिलेगी। साथ ही वीडियो में हम बताएंगे अकरकरा की फसल की बुआई कैसे की जाती है, इसकी हार्वेस्टिंग कैसे की जाती है। तो दोस्तों वीडियो में अंत तक बने रहिए और आइए शुरू करते हैं वीडियो को। वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। सबसे पहले जान लेते हैं अकरकरा के बारे में। अकरकरा एक औषधि फसल है जो आयुर्वेदिक दवाइयाँ बनाने में काम आती है। मुख्य रूप से इसकी जड़ का उपयोग होता है, साथ ही इसके पत्ते और पंचांग का भी उपयोग किया जाता है। अकरकरा औषधि इम्यूनिटी और स्टेमिना बढ़ाने में कारगर है। साथ ही दांत के रोगों जैसे पायरिया में भी इसका उपयोग किया जाता है। अकरकरा सर्दी, खांसी और गले की खराश को भी ठीक करता है। अकरकरा औषधि का उपयोग हकलाने व मिर्गी वाले रोगों में भी किया जाता है। आइए बात करते हैं अकरकरा की खेती के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं बुआई के समय की। रबी में अक्टूबर और नवंबर का महीना सबसे उचित समय रहता है अकरकरा की बुआई का। इसके अलावा खरीफ या बरसात में भी अकरकरा की बुआई की जा सकती है। बरसात में ढलान वाले खेतों में बुआई करना चाहिए जहां पर जल भराव की स्थिति ना बने, क्योंकि जल भराव की वजह से फसल जल्दी खराब हो जाती है। हमारी राय में तो रबी सीजन में बुआई करना सबसे उचित रहता है, क्योंकि संतुलित मात्रा में हम सिंचाई कर सकते हैं वह अतिवृष्टि और कम वर्षा से भी बचा जा सकता है। फसल अवधि की बात करें तो अकरकरा की फसल लगभग छः से सात महीने में पककर तैयार हो जाती है। सिंचाई की बात करें तो भारी ज़मीन में अकरकरा को लगभग चार से पाँच सिंचाई की आवश्यकता होती है। वीडियो में आप देख सकते हैं किस तरह से पहली सिंचाई के बाद से ही अकरकरा के बीज अंकुरित होकर छोटे-छोटे पौधे आपको बाहर दिखाई दे रहे होंगे। शुरुआत में जब पौधे छोटे होते हैं तो एक दो सिंचाई जल्दी करनी पड़ती है। अगर अकरकरा की बुआई हल्की और दोमट मिट्टी में की है तो एक या दो सिंचाई ज़्यादा करनी पड़ सकती है। अब बात करें बीज की तो प्रति एकड़ बुआई के लिए 12 से 14 किलो बीज लगता है। बीज आपको कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर खेती करने वाली कंपनियां उपलब्ध करवा देती है। इसके अलावा मंडी में भी आपको अकरकरा के बीज मिल जाएंगे। हमारे हाथ में आप देख सकते हैं ये अकरकरा के फूल है जो कि सूखने के बाद इस तरह से हो जाते हैं। इन्हीं डोरियों को तोड़कर बारीक बारीक पत्ते निकाले जाते हैं जो कि इस तरह से आपको ये बीज का काम करते हैं।
सूखने के बाद इसको आप पीस के या मसल के देखेंगे तो इस तरह से पत्ते निकलेंगे। ये पत्ते ही बीज का काम करते हैं। सूखने के बाद इन डोडियों को आप घर की आटा चक्की में दरदरा पीस ले, इस तरह से ये पत्तियाँ खुल जाएगी। यही पत्तियाँ बीज का काम करेगी। बीज की कीमत की बात करें तो 2021-22 में लगभग 400 से 500 रुपये प्रति किलो तक बिका था। वहीं 2022-23 की बात करें तो बीज की कीमत लगभग 50 से 150 रुपये किलो तक है। बुआई के तरीके की बात करें तो अकरकरा का बीज बहुत ही हल्का होता है, इसलिए इसमें थोड़ा सा पानी और बालू रेती मिलाकर छिड़काव विधि या बुरका विधि से बुआई करना चाहिए। खाद या दवाई की बात करें तो इसमें किसी भी प्रकार की खाद और दवाई की ज़रूरत नहीं है। आप अपनी इच्छा अनुसार गोबर की खाद का उपयोग कर सकते हैं। अकरकरा की फसल में एक या दो बार खरपतवार अनुसार निंदाई और गुड़ाई की आवश्यकता पड़ती है। सक्रिय पत्ती के खरपतवार के लिए आप खरपतवार नाशक दवाई जैसे एजिल, गैलेन, टर्का सुपर या विप सुपर का इस्तेमाल कर सकते हैं। अकरकरा की बुआई से पहले मिट्टी में गहरी जुताई अवश्य करें। गहरी जुताई से मिट्टी थोड़ी पोली हो जाती है, जिससे जड़ों का फैलाव अच्छा होता है। फूलों की भरमार आप देख सकते हैं। दिन के समय फूल बिल्कुल सफ़ेद रंग के हैं, वहीं सुबह और शाम के समय गुलाबी और लाल रंग के फूल दिखाई देंगे। अकरकरा की जड़ों को निकालने के लिए प्लाव या कल्टीवेटर द्वारा जुताई करके जड़ों को पौधे सहित मजदूरों द्वारा बीन लिया जाता है। इस कार्य में लगभग 18 से 20 मजदूर प्रति एकड़ तक लग जाते हैं। इसके बाद अकरकरा के पौधों को कुछ दिनों के लिए कड़ी धूप में सूखने के लिए रख दिया जाता है। सूखने के बाद पत्तों को हाथ से तोड़कर या फिर दराती या कुल्हाड़ी से काट कर जड़ से अलग कर लिया जाता है। इस तरह से लगभग 100 किलो जड़ को साफ करने में 3 से 4 मजदूर तक लग जाते हैं। सफाई करने के बाद और सूखने के बाद ये अकरकरा की जड़ें आपको इस तरह से दिखेगी। अंत में आते हैं उत्पादन या प्रोडक्शन पे। तो अकरकरा की जड़ें लगभग 8 से लेकर 11 कुंटल प्रति एकड़ तक उत्पादन देती है। वहीं अकरकरा का बीज लगभग 4 से 6 कुंटल प्रति एकड़ तक उत्पादन देता है। अकरकरा पंचांग लगभग 8 से 10 कुंटल प्रति एकड़ तक निकल जाता है। अकरकरा के मार्केट की बात करें तो अगर आपने कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर खेती की है तो कंपनी आपसे डायरेक्ट माल खरीद लेगी। वहीं अगर आप इसे खुले बाज़ार में बेचना चाहते हैं तो नीमच मध्य प्रदेश की मंडी, जो कि औषधीय फसलों के लिए प्रसिद्ध मंडी है, वहाँ पर आप अकरकरा की जड़, बीज व पंचांग को आसानी से बेच सकते हैं। वीडियो में आप देख रहे हैं किस तरह से नीमच मंडी में अकरकरा की जड़ें व पंचांग व बीज बिकते हैं। वीडियो के अंत में बात कर लेते हैं अकरकरा के भाव या कीमत की। तो अकरकरा की जड़ का भाव सन 2021-22 में लगभग पच्चीस हज़ार रुपये से लेकर पैंतीस हज़ार रुपये प्रति क्विंटल तक किसानों को मिला। वहीं 2022 और 23 में लगभग पंद्रह हज़ार से लेकर पच्चीस हज़ार प्रति क्विंटल तक भाव मिला।
अकरकरा के बीज के भाव की बात करें तो 2021-22 में लगभग 400 से लेकर 500 रुपये प्रति किलो, वहीं 2022-23 में लगभग 50 रुपये से लेकर 150 रुपये प्रति किलो तक मिला। अकरकरा के पाले या पंचांग की बात करें तो सन 2021-22 में लगभग 2000 रुपये से लेकर 3500 रुपये प्रति क्विंटल, वहीं 2022-23 में 500 रुपये से लेकर 2000 रुपये प्रति क्विंटल तक भाव मिला। तो दोस्तों, कैसी लगी हमारी ये जानकारी? आज के वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और अगर हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से kisan aajkal चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि आपको हमारे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन मिल जाए। धन्यवाद।